है फ्रेंड्स वेलकम टू सब्सक्राइब है तो आज की टॉपिक है हमारा वह आइटरेटिव स्टेट्मेंट यानि की लूपिंग तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं तो चलिए देख रहते हैं लूपिंग होती है तो लूपिंग है कि रिपीटेटिव प्रोसेस है यानि कि हम पर जो भी स्टेट्मेंट होती है वह बार वार रिपीट होती है फार पर प्टिकुलर आउट्पूट तो अगर इसको मैं आसान भासे मैं बता हूं तो इसका मतलब यह हुआ कि जो भी लूप के बॉड़ी होते हैं उसके अंदर जितने भी स्टेट्मेंट होती है अगर इसको हम बार बार एक्जिकुट कर रहे हैं फार पर प्टिकुलर आउट्पूट है फार प्टिकुलर टास्क तो इसले हम बोलते हैं इसको रिपीटेटिव प्रोसेस क आइडरेटिव स्टेट्मेंट तो अगर मैं बात करूं जावा की जावा में सिंपल चार तरगे की लूपिंग होते हैं जैसे कि आप देख पार हैं पर फॉर लूप फॉर लूप डूप फॉर इच लूप तो इन चारो लूपिंग की मदद से हम जावा में कोई भी एक जाव También होती है् जब तक क्न्टिसेन की प्रोशेस से फॉर लूप होगा where You are प्रोसेस तो इसलिए हम इसको बोलते हैं फॉर लूप तो अगर कंडिशन फॉल्स हो गया तो सिंपल यह लूप से बाहर आ जाएगा जो भी लूप से बाहर आ करने के लिए आपको पता है कि अबस Democrat TandTak ही करना है तो सिंकर हमको पता है तो यहां पर यह जो ब्लोग दिखे रहे हैं यहां पर जो पहला चीज पर भी क्तन की से अप्यरा invite अर्फ करएंगे उसके बाद हम सेमी कलोन का यूज करेंगे तो कुछ इस तरह होता है फिर उसके बाद आता है कंडिशनाल ब्लोग यहां पर जो भी होते हैं कंडिशन को चेक करें जाती जो भी उजर कंडिशन को इन्पट करते हो यहीं पर गॉर्ड लाग के चैक करता थे इसको हम पूलते ब्लॉक तो फिर नेकूंट है होय click तो कुछ इस तरासे उतर लोग की सिंठेक्स यहां पर होते हैं यहां पर मैंने करना जो इसलैस होती है है , यहां पर आई को टोन्टी और थाटी कुछ भी करते हों वहां पर क्या होते हैं पर मेलूकी इंसलैस करते हैं वह através lived होता है जिसका अंदर के value होता है तो यहां पर जो इनिसे लाइजेशन सेक्सान यह सिरफ एक की बार एक जीग्ट होता है लूब की लाइब डैम में इसको हम देखने वाल है कि कैसे एक जीग्ट होता यह एक की बार सिरफ तो यहां पर होता है conditional block यहां पर condition को input करते हैं उसे condition की आधार पर इस व्लॉक के अंदर आएंगे इस व्लॉक के अंदर जितने भी स्टेट्मेंट होगे उन सारी स्टेट्मेंट को आपस में execute करेंगे जब तो condition false नहीं हो जाए तो यहां पर simple condition को input करते हैं simple है तो यहां पर हम करते इंक्रीमेंट अन्डिक्रीमेंट ऑपरेटर यह उज़ोते है value को इनक्रीज और decrease करवाने के लिए तो यहां पर मालो मैंने करा i equal to 10 तो यहां पर जो आई यह वहरेबल है कोई भालो एक जामपल ले रहा हूं यहां पर आई के वहरेबल है तो इसके अंदर एक value काहिए पर जो इनीस्ट छोड़ेबल हूरेट के लिएर को एक अगर आम कंडिशन होगा इंडिशन्स तुम्हा सिंपल इसको sekali इंक्रीज करेंगे मालो का यहां पर एक वहलू बाइवान इंक्रीज करना अब इसके यूज करते हैं फॉरलूप के अंदर तो चलिए एक छोटा सा पोगर हम बना के देख लेते हैं कि आपको सही समझ आज है फॉरलूप की बारे में कि हम इसको यूज कैसे करते हैं तो यहां पर मैं आपर दो टेख्ष्टेड़ इसको ओपन कर चुका है उसको बड़े सेब करते हैं मालों मैंने कुछ इस तरह से करा फॉर लूप अंडर्सक्र डेमो डोट जावा तो यह जो要 for loop underscore demo यह है हमारा file का नाम जो कि Java की file तो यहां पर हम call लिखना स्वरू करते हैं मैंने करें हैं है और class class और file का नाम same होते हैं तो यहां पर मैंने करें for loop underscore demo underscore demo, फिर हम करते हैं हैं पर class की body create, तो यहांसे लेकर रहा है हैं तो के class की body तो यहां पर define करते हैं मेंने करा public static void main फिर हम करते हैं string किया रहे हैं जो variable नाम है वह है ARGS तो यहां से रहे हैं थे के main method की body मालो मैंने हम इस तरह अच्छा कर रहा है जो की उच्छ होता है वह तो यहां पर जो पहली चीज होती है इसके बाद हम सेमिकॉलन का उच करते हैं हमेशा तो simple है यहां पर पहली जो चीज होती है आज शिंटेक्स तो यहां पर हम value को initialize करवा रहे हैं तो यहां तक simple है फिर हम condition को check करने के लिए यह condition है block rate करते हैं तो मैंने यहां पर करा i less than equal to 5 कर लेता हूं तो यहां पर मैंने कुछ condition को input करा जो कि i less than equal to 5 तो इसका मतलब यह हुआ जो i की value होगी वह हमसा 5 से छोटी होनी चाहिए यह मतलब less than 5 होना चाहिए तो यहां पर simple क्या हो रहा है अगर यहां को हम समझे तो यहां पर value को initialize करवा रहे है int i equal to 1 जो की i की value है initial value है 1 तो simple मैंने जो i की value उसको print करवा रहा हूं system.out.print क्योंकि जो भी खेल हो रहा है i में ही हो रहा है तो इसलिए में i की value उसको print करवा रहे है तो यहां पर यहां पर मैंने इस तीले कर रहा है कि जो भी number आएंगे आपस में उनकी बीच में space आजाए ताकि हमको पता चले किसके बात कॉन सा number आया तो simple यहां पर प्रोग्राम बन के तयार है तो इसको पहले समझते हैं तो जैसिके हमने सिंटेक्स में देखा पहले जो फॉरूलिप के अंदर होती है वह होती है इनिसलेशन ब्लॉक तो यहां पर हम वैल्यू को इनिसलेश कर वा रहे हैं जो कि यह आई उकल टुवान तो आई एक फिर है यहां पर हर बार हम रिप्ट कर वा रहें तो फिर हम नीचे आते हैं यहां पर मैंने कर आई कि वैल्ली को प्रिंट तो शिंपल राइक को इसके अंदर पास कर वालते हैं तक ब्रिंटर हो जाए तो जैसे कि मैंने आपको बतेया था जो इसली ब्लोंग होती हो इसिंपल एक की बाहर एक जीकुट होता तो आप देख्थ पैसे पहरोगा पूरी फॉरडूप की लाइप टाइम में सिंपल आई की वैली वहाँ नहीं के फीर उपर जाएगा ऊपर जाने के बाद यहां पर यहां पर आई प्लस- मतलब आई प्लस प्लस मतलब वान प्लस प्लस अगर फिल्स के लिए फिर यह वाला श्रेटन को एग्जीगूट करेंगा अगर ट्रू नहीं है तो हम सिंपल लोग को टरमिनेट करेंगे तो उन्हां पर तो यह पर बढ़के हो गया अग्यम कर चेक वह चेक हो गया तो इसका काम खतम फिर हम इसका अंदर आते हैं फिर मैंने करा स्विश्टम डाट आउडट प्रिंटर इन आई तो हो गया क्योंकि वान से बड़कर टू हो गया फिर टू जाएगा उपर यहां पर इंक्रिमेंड अपले होगा रूपर जो 2 था और 3 हो जाएगा फिर 3 यांपर चेक होगा रहिंगा यहां च्छोटा है आई की जो वैल्नुट से च्छोटा हो जाहिए तो सिंपल हूं इसके अंदर आएंगे इसका हम पृंट करवाएंगे थी तो फिर हम जाएंगे उपर फिर की वेलु बढ़के 4 हो जाएगा फिर 4 यहां पर चेक होगा जो की कंडिशन सेटीस्पाइ हो रहा है तो सिंपल इसके अंदर आने के बाद हम सिंपल 4 को प्रिंट करवाएं तो यहां पर देख पार हो यह जो स्टेटमेंट है यह बार बार एक्जीक्ट हो रहा है यह पर जाने के बाद यहां पर की वेलू बढ़के 5 हो जाएगा तो five होने के बाद कंडिशन चेक होगा कि जो आई की value 5 से छोटा है या बड़ा है तो यहां पर जो दोनों value equal है यहां पर आज की value five ए जो हम five से compare कर रहे हैं तो यहां पर आप देख पह रहो मैंने अपर condition डाला आई less than equal to five मतला आई की वैलू जब five से equal है तब तक हम इसको execute करवाएंगे तो आई की वैलू five है तो simple यहां पर यह जो condition है हो रहे हो रहे है तो simple statement को execute करवाएंगे इसके अंदर आके तो simple मैंने कहां बगाए तो इसके बाद यह फिर उपर जाएगा फाइब के वैलू बढ़के six हो जाएगा फिर six जो है यहां पर चेक होगा कि जो आई की वैलू six से यह five से बढ़ा है यह चोटा है जो आई की वैलू six तो five से बढ़ा है तो simple यहां पर जो लूप है तो जो इसकी मदद से जो है इंक्रिमेंट ऑप्रेटर इसकी मदद से जो आई की वैलू है इंक्रीज वान हो रहा है जैसे वान ताफिट टू हो गया इसे करके five तक आगए हम तो यहां पर आप देख पार हो simple कौन सा statement बार बार एक्जिकुट हो रहा है तो simple यह आप देख पूटे 12345 यह हमको सो होगा console पर तो इसको एक बार सेप करते हैं सेप करने पाद जो cmd उसको ओपन करता हूं में तो यहां पर cmd ओपन करते हैं कंपेल करते हैं मैंने करा जावा से जो भी जावा की फाइल का नाम है वह एक फॉर लूग अंडर्सकोर डेमो डॉट जावा तो यहां पर बिल्कुल कंपेल हो रहे हैं इसमें कोई भी रह नहीं है इसको एक बार सेप करते हैं जावा फॉर लोग फिर अंडर्सकोर डेमो तो यहां पर देख पहरो जो भी वैलू सो हो रहा है वह है 12345 तो हमने जो भी सोचा तो यह यह पर सो हो रहा है तो मैं चाहता हूं यह जो सारी वैलू जहीं एक लाइन में प्रिंट हो जाए तो सिंपल हमको कुछ कि कंपाइल हो रहा है कोई भी रण नहीं रण भी वह रहा है तो यहां पर देख पाए रहा हो जो भी आउट्पूड हमने सोचा था हूँ आउट्पूड यहां पर सो हो रहा है जो के 12345 आई होब आपको पता चल गया होगा फॉर लुप को कैसे यूज करते हैं जावा की प यहां पर देख पाए रहा हो वां से लेकर टेंट तक जितनी वैल्ट में सारे यहां पर सो हो रहे हैं 12345678910 तो इसका मतलब यह हुआ कि जब तक यह स्टेटमेंट एक जीकुट होगा हम उसके अंदर आएंगे स्टेटमेंट को एक्जिकुट करेंगे जब अनुए सटेटम क्योंकि अगर फॉरल विक अंदर सिर्फ एक ही स्टेटमेंट है तो वां पर कर ली वैसे जो है वो अप्सनाल होते हैं तो इसको एक बार देख लेते हैं कि एरर आ रहा है कि चल रहा है यह आले हैं यह पर नहीं है तो यहां पर और ऑप झाले के लूदर सिर्फ एक ही स्टेटमेंट हे तो हैंपर हमको कोई जरूत नहीं हें कर ली वशिस के यूज करना है तो यहांपर सिम्पल कलिवरेसी से आप्सनल है यहांपर जो स्टेटमेन्न था फॉरलूप के अंदर इसको मैं अटा रहा हुँ यहांपर कोई भी स्टेटमेन यहांई नहीं है न aanло की बोडिको हम एमटी बीकर सकते हैं आ यहांब इसको कंपेल करते मैंने करणा जावासी फॉर लूप अंड़र्सकूर टेमो ड्रट जावा तो मुझे चल रहा यह चाए अधीं तो यह आपर कोई भी आउट पूट्ट्स नहीं करेंगा क्योंकी हम कोई भी बी अज्वाहश्ट में यह च्मिवर ई Mormon हो सकती है कि तो मालो मैंने एक बार कुछ इस तहा से करा तो यहां पर हमें यूज करहा है तो यहां पर फॉर्लुप की कोई बॉडई नहीं है तो सिम्पल है यहां पर स्टार्ट हो रह calculator हो रहा है अगर सेकलन की बात कर 건Et तो होता है statement की ending पे एंडिंग पर फॉर्ड लुब के बाद मैंने यहां पर सेमी को कर राए अब यहां पर स्क्रीन को पहुच करें तो चल जाएगा यह की ऑब सेफ करते हैं सेफ करने के बाद यहां पर compare करते हैं यहां पर कोई भी यह रान नहीं है और रण करने के बाद यहांपर कोई भी आउटपूट सो नहीं हो रहा क्योंकि जो फॉर्लॉप की बाड़ी एंप्टी है यानिकी फॉर्लॉप की बड़ी तो है नहीं यहांपर सबस्क्राइब कर दो मैंने कुछ इसतरा से करा हैं पर मैंने करा इंट ऐॉकल टुओन तो सबस्क्राइब कोई दीस तरहां कोई नहीं का क्योंकि हैं कर लिया तो तो यहां पर मैंने कुछ यहां पर इसको ब्लैंक छोट रहा है पर कोई भी मैंने इनिसेल आज नहीं कर रहा है कोई भेली को तो सुर मैंने यहां पर करा एक कंडिशन डालता हूँ मैंने कर आई इस देन उकल टू फेर अपर करते हैं कुछ इस तरह से यहां पर भी कुछ नहीं डाल रहा है मिया इंक्रिमेंट ऑप्रिटर इसको प्रिंट कर रहा तो इसकी मर्दर सह माइप की जो वैलू को पूरिंट कर रहा है बात बतावा अगर हम कुछ इस तरह से करते हैं सिरफ यहां पर जो फौर की ब्लॉक होती है अगर हम सिरफ इसके अंदर सिरफ को conditional statement डालते हैं हम ना increment operator या डाल रहें यहां यहां पर कोई वेल्यू कर रहें हम कुछ कर रहें मालों मैंने सिरफ यहां पर condition को input कर रहा हूं तो क्या यह error करेगा यह चल जाएगा यह एक बास screen को pause करें सोचिए कि अगर error आएगा तो क्या error आएगा तो simple इसमें कोई यह चल जाएगा इसमें कोई यह नहीं क्योंकि जो बात है value करने का तो simple हम यहां पर कर रहें इंटा इक्वाल टुवान जो आई की निसले वान है तो आई की वेल्यू का हम फाइब तक चला रहें तो यहां पर मेरे हिसाब से यहां पर कोई भी एरर आएगा नहीं तो simple इसको एक बार सेब करते हैं तो simple इसको इसको कंपेल करते हैं मैंने कर जावा सी for loop अंडर्सकोर तो यहां पर अब देख पार हो यहां पर बिल्ड़कुल कंपेल हो रहे हैं इसमें कोई भी आरए नहीं है इसको एक बार रन करते हैं मैंने करता जावा जो क्लास का नाम है हो यह for loop demo for underscore तो यहां पर अब देख पार हो जो भी आउटपुट सो हो रहा है हो है one two three four five मैं चाहता हूँ एक लाइन पर सो हो जाए तो लाइन पर सो कर रहा है तो यहां पर हम अगर कुछ इस तरह से code लिखते हैं जावा में तो यहां पर कोई भी error यहां पर सो नहीं करेगा तो यहां तक ठीक है तो फिर हम इसका अंदर आते हैं फिर करते हैं प्लस प्लस आएकी वेलू था वान फिर प्लस प्लस होने के बाद आएक की वेलोगे टू फिर उपर जाएगा यहां पर कंडिशन अंदर इनिशल अजिसन ब्लॉक या कोई इंक्रिमेंट या डिक्रिमेंट आपरेटर का यह उच नहीं कर रहा हूं तो कुछ इस तरह से फॉर्लोग काम करता जावा की पोग्राम में अगर मालो मैंने कुछ इस तरह से करा कि का तो आप आप तो यहां पर सिंपल डेखा है रह divers दों का उजकरा रहा है जो पहला सेविकलोन तो मेरो के बाद बता है इसमें कोई एरर आएगा या नहीं देख लेते हैं क्या रहाता है तो इसको पहले सेफ करते हैं सेफ करने के बाद पहले कंपेल करते हैं क्या रहा है या नहीं तो यहां पर मैंने cmd open कर चुका हूं तो यह बार इसको compare करते हैं मैंने करते जावा सी तो यहां पर बिल्कुल compare हो रहा है इसमें कोई भी रन नहीं है इसको रन करते है जावा और लोप अंडर स्कोर तो यहां पर आप देख पहर हो जो की आउट्पूट्स हो रहा है वह इंफिनिटी टाइम्स ऑफ हेलो क्यूंकि हम यहां पर कोई भी ऐसे कुछ कंडिशन के उच नहीं कर रहा है कि जो स्टेट्मेंट फॉल लुक अंदर वह इतनी बाहर एक्जिकूट हो यहां पर जो भी हमारा आउट्पूट हो बस आपको दिखाने के लिए कि हम फॉल लुप के अंदर जो भी चीज़े होती हैं उसको हम एमटी छोड़ सकते हैं तो कुछ इस तरह हम फॉल लुप कर सकते हैं जावा की पोग्राम में हमने हाँ पर बढ़ा की पोग्राम में केसे फॉर लुप को झाल